नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे rti एक्ट के तहत यदि आप अपने से सुनवाई नहीं कर सकते हैं तो किस प्रकार अपने बदले में किसी भी जानकार या किसी भी अधिवक्ता को प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे तथा आप लोग भी लाभान्वित हो सके तथा भ्रष्टाचार के खिलाफ rti का प्रयोग करने में आप लोग भी अच्छी तरह जानकारी प्राप्त कर सकें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे, अधिक से अधिक शेयर करेंगे। तो चलिए, हम लोग किसी भी वाद में यदि आपका सुनवाई होने वाली है, चाहे वह द्वितीय अपील हो या शिकायत वाद हो, तो आप लोग किस प्रकार अपने बदले में किसी जानकार को या किसी अधिवक्ता को अपनी सुनवाई में नियुक्त कर सकते हैं। लिखेंगे, सेवा में राज्य सूचना आयुक्त, सूचना भवन, पटना 15, जो भी हो, जिस जो भी आपके सूचना आयुक्त का पता हो, सूचना आयोग का पता हो, वह लिख देंगे। विषय लिखेंगे, वाद संख्या इतना जो भी हो, शिकायत वाद हो या अपील वाद हो, इसमें मैं शिकायत वाद के बारे में बताया है कि C four four five oblique two zero two two के दिनांक इतना के इतना बजे अपराह्न की सुनवाई में अपना पक्ष रखते हुए रखने हेतु प्रतिनिधि नियुक्त करने के संबंध में लिखेंगे। महाशय, मैं जो भी आवेदक होंगे अपना नाम लिखेंगे और जिसको नियुक्त करेंगे उसका पूरा नाम पूरा पता लिखेंगे। मैं आशीष कुमार गुप्ता, पिता गणेश गुप्ता, ग्राम राघोपुर टीकर, नूरपुर, नाथनगर, भागलपुर। उपर्युक्त वाद में मैं प्रवीण कुमार शर्मा, राघोपुर टीकर, नाथनगर, भागलपुर को नियुक्त करता हूँ। इस प्रकार लिखकर आप एक प्रतिनिधि के रूप में किसी दूसरे को नियुक्त कर, जानकार को नियुक्त कर अपनी सुनवाई कर सकते हैं। इसमें अंत में जो भी आप लिखना चाहते हैं वो लिख देंगे। इसमें लिखा गया है, कृपया न्याय दिलाने की कृपा की जाए। अपना हस्ताक्षर कर देंगे, जो अपीलार्थी या शिकायतकर्ता होंगे, दिनांक लिख देंगे। इस प्रकार आप अपने सुनवाई में किसी जानकार को आसानी से नियुक्त कर उस पर सुनवाई करवा सकते हैं। जय हिंद।